किसी भी चीज का अविश्कार उसके सफल कहानी के पीछे चिपा होता है ऐसी ये कहानी है दो पईयों की जी हाँ, बच्चों से लेकर बड़ों तक आकरशित करने वाली बहुती सस्ती वातावरन दूशित ना करने वाली और स्वास्त के लिए लाबकारक ऐसा साथ है आपने तो पहचान लिया ही होगा जी हाँ, वो है साइकल चानते हैं इस साइकल का अविश्कार किस तरह से हुआ ऐसा माना जाता है कि 1817 में जर्मनी की बहरान पॉंड ड्रेविस ने साइकल की रूपरे का तयार की थी तब लकडी की साइकल बनी थी और उसका नाव ड्रेसियन रखा गया था उस समय इस साइकल की गती 15 किलोमिटर प्रतिगंटा थी उसका इस्तमाल सीफ 1830 से 1842 के बीच ही हुआ करता था समय के साइकल पर काफी बदलाव किये गए लेकिन इन में महत्वपूर्ण बदलाव लाया क्रिक पैडरिक मैकमिलन में क्रिक पैडरिक मैकमिलन इनका जनम दो सितमबर 1812 में स्कॉट लैंड में हुआ था वह एक लोहार के बैटे थे कही साल गुजरने के बाद मैकमिलन अपने पिताजी के साथ लोहार के काम में जूट गए नई नई वस्तु बनाने में उन्हें रुच्छी आने लगी उन्होंने देखा कि इस दू पैये पर सवार को पाउच जमीन पर रखकर आगे ढखनना पड़ता था उस वज़े से इसे बलबान और मस्भूत पाउवाला व्यक्ति ही चाला पाता था फिर उसमें कुछ बदल किये गए उसके बाद साइकल का आगे है आगे का पईया बड़ा किया ताकि छोटी चकर से अधिक दूरी पाई और सवार की सीट पहले पईये पर बनाई लेकिन इससे आगे भार आने के वज़े से अफगात हो जाता था इसलिए ये साइकल ज्यादा दिन नहीं दिक पाई लेकिन 1840 में मैंक बिलर ने इसमें सुधार लाने की कोशिश की और उसने बिना पैरों को घिसे चलाने वाले यत्र की खोच की जिसे उन्होंने विलो सिपीट का नाम दिया था जिसे साइकल के अगले पहे पर दो पैडल लगा दिया इससे साइकल चलाना आसान हुआ था पर उतार के रस्ते पर साइकल पर काबू पाना आसान नहीं था किन्तु 845 में एक फ्रांसीसी निकोलस ने ब्रेक का प्रयोग किया और साइकल चलाना और भी आसान हुआ 1861 में औरनेस मिचोक्स ने इस साइकल पर काफी प्रयोग करके उस साइकल को धातु के पहिये लगाए उसे रबर की पट्टी लगाए ताकि उसे चलते वक्त आवाज ना हो उसे प् physically कि के आवश havia जसा साइकल चलोब सुझा का फ्रांसीस वक्तू vantage कि कि भी जदो जड़ को वक्त आवाए sees comfort वर्ज 1880 में इंग्लेंड की निवासी हैंस रोनाल्ड ने चैन का अविश्कार किया तब साइकल के पहिये एक जैसे बनाने लगे 1880 से 1890 बीसवी सदी को golden age of bicycle खा जाता है क्योंकि उन सालों में साइकल को अच्छा खासा आकार मिला उसे स्टेरिंग मिली और पहियों में चैन इसी दोरान लगाई गई थी और तब से लेके आज तक साइकल चलाना आसान और सुरक्षित हो गया साइकल की पहली रेस इकतीस में 1868 को हुई थी इसका आयोजन पैरिस के पार्प दस सेंट क्लाउट में किया गया यह रेस 1200 मिटर की थी इसके विज़ेता रहे थे इंगलेंड के जेमस पुरिंग और इसके बाद इसके बढ़ती मांग को देखकर इंगलेंड, फ्रांस और अमेरिका के यंत्र निर्माताओं ने इसमें अनेक महत्वपूर्ण बदलाव की और सन 1872 में पेश की और यह साइकल काफी जगह प्रचलन में आ गई सन 1916 से 1990 तक भारत में ज़्यादा तर लोगों के पाद साइकल थी कहा जाता है कि चीद के बाद सबसे ज़्यादा साइकल भारत में बनती है यह व्यक्तिकत यातायात का सबसे ताकतवार और किफायती सादन है दूद की सप्लाई से लेके डाव विभाग का पूरा तंत्र ही साइकल के भूते पे चलता है और आज भी कहीं जगहों पोस्ट में साइकल से ही चिटिया बादता है आज भी साइकल की अहमियत कम नहीं हुई इसलिए लोग अपने स्वास्त का खयाल रखने के लिए यह साइकल चलाना बेस्ट एक्सराइस मानते है क्योंकि साइकल पूरे शरीर के माउस पेशियों को पूरी तरीके से सक्रिया रखती है और केवल शरीर ही नहीं बलकि परियावरन को भी साफशुद्रा रखने में मदद करती है इन सब का महत्व देखके 19 एप्रेल 1943 से आज तक पूरे विश्व में साइकल दिवस मनाया जाता है इसे बनाने में काफी लोगों का सहबाग था परतो क्रिक पैडरिक मैक पिलर ने तो ये साइकल का इतिहास पूरा बदल दिया तो ये थी साइकल की कहाने करते हैं